जेपी नड़ा जी कुछ कह रहे हैं सुन लेते हैं शी नितिन गटकरी जी यहां उपस्तित सभी मंत्री गण, सांसत गण बड़ी संख्या में हमारे स्थानिय वरिष्ट कारकरता बंदू पदादिकारी बंदू और विभिन सभागारों में डिश्टिल मीडिया के मार्जम से इस कारकरम में जुटे हुए हमारे सभी वरिष्ट कारकरता बंदू और इलेक्ट्रोनिक मीडिया के मार्जम से हमारे लाखों कारकरता देश भर के जो जुटे हैं सबसे पहले इस एतिहासिक कारकरम में मैं अपनी और से और आप सब लोगों की और से आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का हार देख अभिनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ मैं उनका विशेश अभिनंदन इसलिए करता हूँ क्योंकि वह देश के प्रधान मंत्री जरूर है देश का नित्रत वह लंबे समय से कर रहे है विपक्ष भी मानता रहा है दुनिया भी मानती रही है लेकिन हम सब लोगों के लिए ये सौभागी की बात है कि उनके दिलों में हमेशा भारतिय जनता पार्टी कैसे आगे बढ़े कैसे कमल खिले कैसे हमारी विचारधारा आगे बढ़े इसका सतत मार्दर्शन, चिंतन, सहयोग हम सब को मिलता रहता है मैं जब उनका स्वागत कर रहा हूँ तो मैं दो बातें जरूर बताना चाहूँ एक, हमें कभी ऐसा मैसूस नहीं हुआ कि हम प्रधान मंत्री जी का समय ले रहे हैं पार्टी की बात के लिए अगर हमने छोटी बात के लिए भी अगर उनसे हमने विचार करने का बन बनाया तो उन्होंने आगे आ करके हमेशा हर बारिकियों में जाने का प्रयास किया और हमें मदद किया वह प्रधान मंत्री हैं लेकिन संगठन मंत्री उनके दिल में हमेशा बसा हुआ है ये भी हम प्रधान मंत्री है एक उधारन और दूँगा मैं जब से राष्टिया जक्स बना हूँ अनेकों पार्लेमेंटरी बोर्ट की बैठक हुई है संसदिय बोर्ट की बैठक हुई है चुनाव समीति की बैठक हुई है लेकिन प्रधान मंत्री जी ने हमें जो संसकार दिये हैं वो हमको समझने लाइक है आज दिन तक कोई भी बैठक प्रधान मंत्री कारेले या निवास में नहीं हुई वो हमेशा दीन द्याल उपाध्याय मार्ग पर हुई है ये उनलवी ये बताता है उनका पार्टी के प्रती प्यार लगाओ समर्पड और ये हम कारेकरताओं के लिए हमेशा सीखने वाली बात है जिसे हमें भी अपने जीवन शैली में उतारना और पार्टी के प्रती समर्पित रहना ये हमको इसमें से सरस्कार दिये हैं मैं पार्टी के सभी कारे करता हूं को एक बात जरू कहूंगा कि आपके लिए एक एतिहासिक मौका है आज से 20 साल बाद पार्टी तो बढ़ेगी आगे तो बढ़ेगी लेकिन आप ये कह सकेंगे इसके चश्मदीद गवाब बनेंगे 20 साल बाद दी आप गौरव से कह सकेंगे कि जिस दिन इसका लोकारपन हो रहा था उस दिन मैं भी उपस्तित था ये आपको एक एतिहासिक मौका में मुझे याद है 2014 में नितिन जी ने मुझे जिम्मा दिया था कि 11 शोक रोड का उसका उसको मौडिफाइ करो और उसका कारे हमने शुरू किया था उस समय हम लोगों ने बहुत ताकत लगा करके उस कारेले को बनाया था और उसमें जो चीज हम जोड सकते थे उस जगा की कमी को देख जगा कम होने पर भी उसको हम पूरा कर रहे थे उस समय प्रदान मंत्री जी गुजरात के मुक्य मंत्री थे और वो एक चुनाओ समीती की बैठक में आये थे उन्होंने कारेले देखा बड़ी बारीकी से देखा सब कुछ देखने के बाद उन्होंने कहा बना तो है लेकिन यह अभी सरकारी भवन में बना है हमें अपने का समय प्रदान मंत्री बन करके आये तो आपने हम सब लोगों के बीच में इस बात को रखा था मैं महा मंत्री था उस समय अमिद जी उस समय राश्टी अध्यक्ष बन गए उन्होंने एक कारेले में कारेक्रम में वो जब उपस्थित हुए तो उन्होंने कहा कि अब समय आ गया है कि जब हमें अपना कारेले बनाना चाहिए और अपना कारेले सिर्फ देश का नहीं बनाना चाहिए सारे प्रदेश कारेले भी बनने चाहिए और हर जिले में भारतिये जन्ता पार्टी का कारेले बनने चाहिए और मुझे खुशी है कि अमिद भाई ने एक विरहत योजना बनाई जो प्रधान मंत्री जी की इच्छा थी उसको साकार करने का संकल्प लिया और ये तैह हुआ कि देश भर में 887 डिस्ट्रिक्स में कारेले बनेंगे उसकी योजना बनी और मुझे आज रान मंत्री जी को बताते हैं वो खुशी हो रही है कि 499 यानि 500 में से एक कम कारेले बन करके उधगाटन हो करके लोकारपित हो गए 115 कारेलों का कंस्ट्रक्शन चल रहा है और 123 कारेलों की जमीन और बाकी विवस्थाएं चल रही है इसलिए हमें यह भी समझना चाहिए कि प्रधान मंत्री जी सिर्फ देश को ही आतनर्वर नहीं कर रहे है वो पार्टी को भी आतनर्वर करने के लिए क्रेज कर रहे हैं यह भी हमको को कि अ है scholars मित्रों bạnго पार्टी के द्रिश्टिक से सिर्फ हमारा हाड़र बन जाएं यह उद्देश्य प्रधान मंत्री जी का नहीं रहा है प्रधान मंत्री जी ने मूझ रूप में पारटी के अंदर हमारे कारे करने की शैली में भी संसकारों में भी किस तरीके से हम अपने आपको और बहतर कर सकते हैं इसमें उनका विशेश योगदान रहा है कोरना की हमारी आई दुनिया मानती है कि प्रदान मंत्री जी ने किस तरीके से फोन करके कहा कि कोरोना में पार्टी क्या कर रही है और उन्होंने खुद ये सेवाही संगठन ये नाम देते हुए क्या-क्या आयाम पर हम काम कर सकते हैं इसकी योजना उन्होंने हम सब के बीच में रखी और हम सब को मालूम है कि विश्यो की सबसे बड़ी पार्टी ने आगे बढ़ाया और उसमें किस तरीके से हमने लोगों को भोजन पहुचाया राशन पहुचाया दवाईया पहुचायी ये सब आप सब लोग जानते हैं मास्क पहुचाये और जो काम हम लोगों ने सीखा भी नहीं था वह भी हमारे लोगों ने सीखा मास्क बनाना सीखा औ एक तरीके से सेवा ही संगठन को आगे बढ़ाया गया और इसी को आगे बढ़ाते हुए अब भार्तियजनता पार्टी का सेवा सब्ता यह एक सतत कार्कम बन गया है। उसी तरीके से हम समाज के सभी व्याद सभी वर्गों के लिए हैं। इसलिए प्रधान मंत्री जी ने हमको प्रेरित किया कि हम सामाजिक न्याय की लड़ाई नड़े और आपको मालूम है आज ही सुबह मैंने सांसदों से चर्चा की कि छे तारी को सापना दिवत से लेकर चौदा तारी को भीम राव और बेटकर जी कि जन जैनती तक हम सेवा सप मनाते हैं और उसमें हम सभी सभाजिक न्याय की लड़ाई की जिविशे हैं उन सब को रखते हैं उसी तरीके से एक भारत श्रिष्ट भारत के तहट एक नई प्रेरणा हमको दिए अगर हमारा कोई तामिल नाडू का भाई दिल्ली में है तो हम तामिल नाडू की स्थापना दिल्ली में भी मननी चाहिए उनको जोड़ना चाहिए और इस तरीके से सांस्कृतिक कारिक्रमों से हमको साथ लाना चाहिए उसको भी पार्टी ने आगे जोड़ा उसी तरीके से सने मिलन के कारिक्रम के माध्यम से समाज के विबिन वर्गों में काम करने की जोजना में उन जनता पार्टी को जानू इसकी प्रेज़ना आपने दी और आपको जान करके खुशी होगी कि इसी दीन दियाल परिसर में 56 से जादा राजदूत भारतिय जनता पार्टी को समझने के लिए आए हैं और पांच देशों के विदेश मंत्री, फाइनांस मिनिस्टर और प्रधान मंत्री भी इस कारेले में आए हैं और भारतिय जनता पार्टी का जिसको कहते हैं अंतराष्टी इस सर पर उस चर्चा को शुरू किया हैं आपकी प्रेना से हम अब डेलिगेशन पार्टी तुपार्टी, दुनिया के सभी प्रिटिकल पार्टी के साथ कर रहे हैं, इसलिए म हमारे कारेले तो बने हैं लेकिन कारेले में बनने वाले कारेकरता भी सुद्रिण और अच्छे होकर के सुसल्स्कृत होकर के भारतिय जनता पार्टी की एक जीती जाकती तस्वीर बन करके वो भारत की सेवा करें इसके लिए हम काम कर रहे हैं अमिद भाई ने एक कलपना रखी कि हमारा रिसर्स सेन्टर होना चाहिए और जो कलपना उनने रखी है उसको हम लोग साकार करेंगे ये दुनिया का बन अवड़ा हाई क्वालिटी विचारों से युक हमारे संस्कारों से युक रिसर्स सेन्टर बनने वाला है इसको भी हम मारदर्शन मिलेगा और उनके मारदर्शन से जो पार्टी कारे को आगे बलहारी है उसके बारे में मैंने कुछ चर्चा की आप सब लोगों से मेरा यही निवेदन है कि जो प्रधान मंत्री और निवेदन नहीं ये निर्देश है कि हम सब लोग प्रधान मंत्री जी के जो हमको विचार मिलते हैं उसको जमीनी स्तर पर पूरा करने के लिए हम सब तर पर होगे और इस बात का विश्वास मैं प्रधान मंत्री जी को भी देता हूँ इनी शब्दों के साथ धन्यवाद है